दोस्तों, हाल ही में Sony LIV original series Rocket Boys का ट्रेलर रिलीज हुआ है, जिसमें हमें इंडियन स्पेस प्रोग्राम की हिस्ट्री के साथ साथ उस दौर के पॉलिटिकल और जियो पॉलिटिकल सिनेरियोज की झलक दिखाई गई है तथा डॉक्टर Homi Bhabha और डॉक्टर विक्रम साराभाई जैसे ब्रिलियंट माइंड्स की इंस्पायरिंग स्टोरी को स्क्रीन पर देखना एक एक्सेप्शनल एक्सपीरियंस होगा। लेकिन दोस्तों, ट्रेलर के एंड में जब Vikram Sarabhai doctor APJ Abdul Kalam ji का नाम लेते हैं तो मेरे लिए ये एक गूजबम्प मोमेंट था और शायद आपके लिए भी हो। लेकिन क्या आप जानते हैं कि डॉक्टर साराभाई के साथ अपनी पहली मुलाकात का जिक्र कलाम जी ने अपनी autobiography the wings of fire में भी किया है। इसीलिए आज के एपिसोड में हम इन दोनों लीजेंड्स की इस ऐतिहासिक मुलाकात के बारे में जानेंगे। 5 जनवरी उन्नीस सौ उनसठ इस वर्ष एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट यानी कि एडीई की स्थापना की गई। उस समय ये 9 एकड़ में फैली एक लेबोरेटरी थी जिसका मकसद इंडियन एयरफोर्स को न्यू टेक्नोलॉजी और इक्विपमेंट्स की एक्विजिशन में हेल्प करना था। डॉक्टर ओपी मेदिनीरत्ता इसके पहले डायरेक्टर थे और डॉक्टर APJ Abdul Kalam ADE में काम करने वाले शुरुआती रिसर्चर्स में से एक थे। उस समय एक होवरक्राफ्ट को डिज़ाइन करने की प्लानिंग की जा रही थी जो कि पूरी तरह से स्वदेशी हो। ये होवरक्राफ्ट वर्तमान की तरह पानी में तैरने के लिए नहीं बल्कि एयर में फ्लोट करने के लिए डिज़ाइन किया जा रहा था। इस प्रोजेक्ट में कलाम जी को टीम लीडर बनाया गया और इस प्रोटोटाइप को उन्होंने ढाई वर्षों में ही अपनी डेडलाइन से छः महीने पहले ही सक्सेसफुली तैयार कर दिया, जिसका नाम शिवजी के वाहन पर यानी कि नंदी रखा गया। दोस्तों, उस समय वी के कृष्णा मेनन भारत के रक्षा मंत्री थे और वह एडीई की डेवलपमेंट को देखकर काफ़ी प्रभावित हुए। लेकिन उस दौर की राजनीतिक परिस्थितियों के कारण ये प्रोजेक्ट कंट्रोवर्सीज में घिर गया और इसे सरकार के द्वारा साइडलाइन कर दिया गया। लेकिन कुछ महीनों के बाद एक विजिटर एडीई को विजिट करने आए, जहां उन्होंने इस होवरक्राफ्ट की सवारी की और कलाम जी की मेहनत को देखकर काफ़ी प्रभावित हुए। उस समय कोई नहीं जानता था कि ये वीआईपी मेहमान कौन है। वास्तव में वह Tata Institute of Fundamental Research के डायरेक्टर प्रोफेसर एमजी के मेनन थे। इसके एक हफ्ते के बाद ही कलाम जी को Indian Committee for Space Research यानी कि INCOSPAR की तरफ से इंटरव्यू के लिए कॉल आया। इस ऑर्गेनाइजेशन को डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंडर एस्टेब्लिश किया गया था। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में विक्रम साराभाई की रिकमेंडेशंस के बाद पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने की थी, ताकि भारत में भी अंतरिक्ष को लेकर रिसर्च की जा सके। इस इंटरव्यू के लिए कलाम जी को मुंबई बुलाया गया और वहां पर उनकी मुलाकात हुई डॉक्टर विक्रम साराभाई से। वास्तव में विक्रम साराभाई ने ही अब्दुल कलाम जी का इंटरव्यू लिया था। अपनी इस मुलाकात को लेकर कलाम जी लिखते हैं कि इंटरव्यू के दौरान वह डॉक्टर साराभाई की बोलचाल और नॉन एरोगेंट एटीट्यूड के कारण काफ़ी प्रभावित हुए। इंटरव्यू के अगले दिन शाम को ही कलाम जी को उनकी सिलेक्शन की खबर दे दी गई और अब वह INCOSPAR में एक Rocket इंजीनियर के तौर पर अपॉइंट कर दिए गए। दोस्तों, ये विक्रम साराभाई का वह डिसीजन था जिसने Indian space programme, defence programme और खासकर मिसाइल टेक्नोलॉजी की फील्ड में भारत को अपने पैरों पर खड़ा कर दिया। दोस्तों, Indian Committee for Space Research यानी कि INCOSPAR आगे चलकर उन्नीस सौ उनहत्तर में इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन बनी यानी कि ISRO बनी और इन महान फाउंडिंग फादर्स के कारण ही ये ऑर्गेनाइजेशन इतनी सफल हो पाई है। तो दोस्तों, आज के एपिसोड को यही समाप्त करते हैं। अगर आपको ये एपिसोड पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।